Hello everyone, welcome to Wi-Fi Study which is a part of an academy group दोस्तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के Top 60 Quesn जो की exam के Point of View से काफे important होने वाले हैं किस exam के लिए? दोस्तो इस सभी exam के लिए important होगे बट अभी SSC GD यहाँ पे exam चल रहा है तो बहुत सारे student बोले थे आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखीगा और इस quiz में आप कितने questions के answer सही कर पाते हैं नीचे comment box में अपना answer और अपना score जरू बतेगा देखिए अगर आपको इस session पसंद आता है तो please like कर देना और अपने दोस्तों को और अपने group में share जरू करिएगा देखिए दोस्तों अनकेडमी प्लस पे आपको क्या-क्या benefits मिलते हैं एक बर मैं बता देता हूँ आपको अनकेडमी प्लस पे दोस्तों live class मिलती है structure courses मिलता है पूरा unlimited access आप किसी भी एजुकेटर की class देख सकते है weekly test मिलता है personal guidance analysis test analysis दोस्तों expert guidelines study planner study material इस सारी चीज़े आपको अनकेडमी प्लस पे मिलते हैं और भी बहुत सारी चीज़े हैं जैसे यह code apply करके आप subscription जोइन कर सकते हैं जिससे की maximum benefit आपको मिल जाता है बाकी सफलता बैच जोइन कर सकते हैं सफलता बैच चल रहा है और जब भी आप subscription जोइन करें यह चलूर ध्यान रखेगा कि आप अगर 24 मंत का subscription जोइन करते हैं तो आपको 325 पर मंत पढ़ता है subscription यह मैं SSC यह exam के लिए बता रहा हूं और अगर आप 12 मंत का subscription जोट करते हैं तो 542 पर मंत आपको subscription मिलता है और अगर आप 6 मंत का subscription जोइन करते हैं तो 900 पर मंत का subscription आपको पड़ता है तो सबसे best जो भी रहेगा आप चूज कर सकते हैं और देखिए जैसे आप यह code apply करोगे तो यह और भी कम हो जाएंगे उस हिसाब से आप जोइन कर सकते हैं और अगर आप आज जोइन करेंगे दोस्तों 15% का और extra discount चल रहा है यह आपको आज ही मिलेगा केवन 15% plus 10% यानि कि आपका 25% discount हो जाएगा अगर आप subscription जोइन करते हैं और इसमें भी code आपको apply करना है इसमें मैं आप आपको यहां पर समझा सकता हूँ अगर आपको 15% 15% extra discount मिल रहा है तो कितना benefit आपको हो सकता है टू यह के subscription पे 1833 का आपको benefit हो रहा है extra ठीक है ना SSC के subscription पे और code आपको study 10 यह apply करना है ठीक है वही समझ में आ गया है तो please comment box में बता देना अगर समझ में नहीं है तब भी बत जाए और इस वीडियो को पूरा एंट तक देखना please like भी जरूर कर देना चले शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो का पहला question है psychology वनस्पति विज्ञान की वैसाखा है जिसमें हम खालिस्थान के बारे में अध्यन करते हैं तीक है दोस्तों कोसिस करिएगा कि मैं आंसर बताए जैसे इस question का right answer सेवाल है यानि की option है तो बस आपको comment box में लिखना है one का option ने right है ठीक है ऐसा आप करोगे तो ज्यादा अच्छी practice होगी और याद भी रहेगा दूसरा question है निमिन गेसों में से किसके रिसाव के कारण भुपाल गेस तरास्दी हुई तो right answer क्या होगा दोस्तों बिल्कुल सही answer है और इस question का right answer होगा methyl carbameline यानि की option B right answer होगा ठीक है चले अगला question आता है अच्छा इसका मैं आपको न methyl carbameline का यह बता देता हूँ formula तो C2H3NO यह कहीं बार exam में इस परकार भी question पूछ ले जाता है तो यह भी आपको याद अखने इसमें से एक तेज गंद आती है ठीक है न और यह आपको याद अखने बस चले अगला question आता है रेडियो धर्मी विग्डन के सिधानत को किसने प्रस्तूत किया दोस्तों यह किया था रिदर फोर्ड और सोडी ने यानि की right answer इसका option यह हो जाएगा ठीक है मेरे प्यार दोस्तों next question आता है Newton के पर्थम नियम को खालिस्थान के रूप में भी जाना जाता है बिल्कुल दोस्तों इस question का right answer हो जाएगा बिल्कुल सही है law of inertia के नाम से भी जाना जाता है जड़त्तों का नियम Newton के पर्थम नियम को कहा जाता है अच्छा यह question देखिए अभी जो group D का exam चल रहा है उसके लिए भी काफी important होंगे और बाकी exam के लिए क्योंकि इसलिए मैंने बोला कि कई student बोले थे सर GED के लिए भी कुछ questions करा दीजिए ठीक है ना निमलिकित में से कौन विदूत का सबसे अच्छा सूचा लख है इस question का सही answer होगा दोस्तों बिल्कुल देखिए मैंना आपको कहीं बार option में silver वैसे सबसे अच्छा है इन चारों में यह ना तो right answer यह हो जाएगा option यह पहले number पर है बट अगर silver ना हो और यह 3 option दिये हो या इसके साथ में कोई और option add कर दिये गया हो तो कोपर दूसरे number पर आ जाएगा ठीक है फिर इसके बाद 3 अलुमूनियम आएगा और लोहा जो है वह 4 नंबर पर आएगा यह आपको इस तरीके से याद रखना है क्योंकि कई बार options भी घुमा फिराकि एक्जाम में दिये जाते हैं उस हिसाब से आप answer लगा सकते हैं स्वेडन का केंदर बैंक स्वेडन सेंत्रल बैंक दुटारा किया गया दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूं il CHAN주 cupcake bên 1968 में pad यह किया गया था स्वेडन के केंदर बैंक ने नोबल पृुसकार के संस्थापक Alfred Nobel की स्मृत्ति में अर्शास्तर में Nobel पुरुषकार की स्थापना की थी ये जरूर याद रखेगा 1968 काफी important है ठीक है अगला question आता है दोस्तो next question है निमलिकित में से कौन सी एक पस्चिमी बहने वाली नदी है पस्चिम में बहने वाले नदी हैं पे पूछा जा रहा है तो इनमें अगर मैं बात करूँ दोस्तो बिल्कुल साबर मती राइट आंसर हो जाएगा ठीक है very good question आता है रास्टिय जन्जातिय नरत्य महत्सव कालिस्तान में आजित किया गया तो नेशनल ट्रैबल डैन्स फेस्टिवल हेल्ड इन तो गाइज राइपूर राइट आंसर हो जाएगा यानि की ऑप्शन ए दोस्तो नेक्स्ट कोशन आता है आपका निमलिखित में से कौन सा देश मार्ज यह तो ऐसे पुराना कोशन हो गया बट फिर भी मैं बता दू कि 2020 में 36 वी अंतरास्टिय भू वेज्ञानिक कॉंग्रेज की मेजबानी किस ने की थी तो यह दोस्तो एंडिया ने की थी यह कोशन भी आपके एक्जाम के पॉइंट वी से इम्पोर्टेंट हो सकता है ठीक है कोशन आता है दोस्तो केंद्र और राज्यों के बीच विवाद को तैक करने के लिए भारत के सर्वुच नियाले की सकती किसके अंतरगत आती है तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा देट इस ऑप्शन ए ओरिजिनल जो डिक्षन मूल नियादीकरार इस कोशन कराई टांस होजेगा ठीक है नियादीकार चले जी अगले कोशन पर आ जाते हैं नेक्स है यदी सरकारी वे चालू खाते पर सरकार की राजस उसे अधिक हो तो क्या इस्थिती होगी तो दोस्तों इसको कहेंगे ओबिसली बात है घाटा बजट डेफिसिट बजटिंग इस कोशन का अंसर हो जाएगा यहनी की ऑप्शन ए चले नेक्स कोशन है कोशन आता है मानव रख्त के कितने घटक है how many components of human blood what is the right answer guys देखिए इस कोशन का right answer हो जाएगा बिल्कुल सही है चार इस कोशन का दोस्तों right answer option c हो जाएगा तो मानव रख्त की चार घटक है जिसमें plasma आजाएगा लाल रख्त कनिकाए और white blood cells और एक आपका आजाएगा platelets ये चार हो जाएगे दोस्तों याद रख्येगा important है कोशन आता है आपका किस राज्य या केंसासित पर्देश ने कोवे 19 का मुकाबला करने के लिए operation सिल्ड शुरू किया तो दोस्तों ये किया था हाँ दिल्ली ने यानि की option डी हो जाएगा next question आता है पानी के अंदर की वस्तों को पता लगाने के लिए किस यंत्र का उप्योग किया जाता है پानी के अंदर की वस्तों का पता लगाने के लिए sonar का यूज किया जाता है यानि कि c is the right answer नेक्स कोशन है निमलेखित में से कौन ओम की नियम को सही डंग से इसपस्ट करता है देखी तो इस कोशन का जो सही आंसर होगा that is option C ठीक है conductor यानि की सुचालक नेक्स है अभिनव लोहान की स्खेल से सम्बंदित है अभिनव लोहान related to which sports तो मेरे प्यारे दोस्तों ये related है गोल्फ से यानि की यहाँ पर right answer होगा B next question आता है Sophie Wilms किस देश की पहली महिला PM बन गई है तो guys इस question का right answer होजएगा Belgium next question आता है आपका निमलिकित सास्तिरी निरत्यों और अपने मूल इस्थानों में से कौन सा गलत तरीके से मिलान किया गया है तो guys इस question का जो सही answer होगा बिलकुल सही है कुछी पूरी यानि की right answer is D ठीक है ये केरल से नहीं है दोस्तों ये आंद्र परदेश से है ये आपको या दखना है ठीक है नेक्स्ट कोशन आता है निमलिकित में से कौन सी जील को इको सेंसिटिव जोन खोसित किया जाना है तो मेरे प्यारे दोस्तों इस question का right answer होगा वुलर जील को ठीक है यानि की right answer is option A चलिए अगला question आता है देखिए सुरंगा बावडी खबरों में है क्योंकि ये विस्व समारक की सूची में दर्ज किया गया है ये समारक खालिस्थान में इस्थी थे दोस्तों ये आपको बताना है तो इस question का right answer होगा करनाटक में है यानि की B is the right answer दोस्तों next question आता है सामार्य आग के लिए स्पस्थ दर्श्थी की निनितम दूरी कितनी होती है सामार्य आग के लिए इसपस्थ दर्श्थी की निनितम दूरी खालिस्थान है यानि की 25 cm तो right answer is option C ये आपको याद अखना है नेक्स्ट कोशन है 16 नवंबर को रास्टिय प्रेश दिवस के रूप में मनाया जाता है इस दिन निमलिखित में से किस एजन्सी की स्थापना की गई थी तो 16 नवंबर को रास्टिय प्रेश दिवस के रूप में मनाया जाता है इस दिन निमलिखित में से किस एजंसी की स्थापना की गई थी राइट आंसर हो जेगा प्रेस काउंसल ओफ इंडिया की यानि कि राइट आंसर इस ओप्शन है ठीक है? चले अगला कुश्चन है सविधान का कौन सा भाग केंद्र और राज्यों के बीच वित्य संबंदों का वनन करता है सविधान का कौन सा भाग केंद्र और राज्यों के बीच वित्य संबंदों का वनन करता है ये काफी important है तो ये दोस्तों भाग 12 करता है यानि कि यहां पर राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल डी और पार्ट जो 9 है दोस्तों वो किसके लिए है ये एक इंपोर्टेंट है ठीक है पंचायत के लिए तो यह भी आपको याद रखना है पंचायत के लिए चलिए अगला कोशन आता है आपका भारत के बैंक नोट पर किस भासाओं के में रुपे सब्द नहीं लि भासा ऐसी है जसमें सब्दों में नहीं लिखा गया है रुपे को उस भासा में नहीं लिखा गया है तो इस कोशन का रहःट आनसर हो जाएगा मनी पूरी यानि की राइट आंसर इस ओप्शन ए ठीक है देखे हिंदी और इंगलीज भासा की अलावा नोट पर दूसरे कुल 15 भासाओं का इस्तमाल होता है और इसके अलावा नोट पर कस्मीरी भी है मल्यालम भी है मराथी भी है है ना उडिया भी है नेपाली पंजाबी संस्क स्कृत तेलगू उर्दू तमिल कंणड असमी और आपकी मराथी गुजराती बंगाली यह सभी भासाइं लिखी जाती है मतलब नोट के पीछे आपने देखा होगा 15 भासाओं में लिखा होता है कई पर एक्जाम में यही छोटा सा कोशन पूछी जाता है कि कितनी नोट पर तो दोस्तों यह इसका राइट आंसर होगा प्रोटिस्टा यानी की राइट आंसर इस ऑप्शन भी ठीक है नेक्स कोशन है खालिस्तान की कोच 1772 में इस कोटिस चिकित्सक डेनियल रदरफोर्ड ने की थी बहुत ही बढ़िया कोशन है दोस्तों इस कोशन का राइट आंसर होजएगा नाइट रोजन की किसकी दोस्तों नाइट रोजन की देखिए तद्व हाइड्रोजन को एक अधातू के रूप में वर्गीगरत किया गया है और यह अत्यदिक दवाब में धातू बन सकता है और इसकी अगर मैं बात करूँ इसकी कोच 1766 में हेंडी ौ cynर ने की थी मैं है रग्न के बारे में बात बता रहाँ सब लिये पहले ये ध्यान रह Cos Be और यह आपको पता चली चुका है नाीट्रोजन की सवैंटीन 1772 में थी क्योंकि कई बार हाइड्सिण के बारे में भी पूछ़े जातहें और हिलियम की खोज की गई थी फ्रांसी सी एक ख़गोल सास्तरी थे जिनका नाम था पीरे जेंसिन तो ये भी आप याद रख सकते हैं चले अगला कोशन आता है विदुत और चुम्बकतव के बीच की कड़ी की खोज किस ने की थी तो राइट आंसर दोस्तो माइकल फिराडे हो जाएगा यानि की C is the right answer माइकल फिराडे कोशन आता है रास्तपती बिल को मंजूरी देने से रोक सकती है ये सकती किस अनुच्छेद के तहत लिखी गई है तो रास्तपती बिल को मंजूरी देने से रोक सकता है दोस्तो ये सकती जो रास्तपती को मिली है किस अनुच्छेद के तहत दी गई है ये काफे important question हो सकता है और इस question का दोस्तो right answer हो जाएगा 111 के तहत और देखिए रास्तपती जो है न दोस्तो किसी को मतला फासी की सजा से भी बचा सकता है और वो जो right दिया गई रास्तपती को वो article 72 ने दिया है ठीक है यह भी आपको याद अखना है वई चलिए जी अगला question आता है दोस्तो sorry next है किरसी के संदर में बरानी सब्द खालिस्तान को संदर्वीत करता है तो यह करता है बिलकुल सही है बरसाती खेती के लिए यानी की C right answer हो जाएगा निमलकित में से कौन सी नदी olive रिडेल कच्छों के लिए घोसले के मैदान के रूप में कारे करती है तो right answer is देवी नदी यानी की A right answer होगा next है केगा परमानू उर्जा सेंतर किस नदी के किनारे इस्थित है ठीक है इस question का right answer होगा काली नदी यानी की D is the right answer केगा generating station करनाटक के उत्तर कंणड जिले में काली नदी के पास केगा में इस्थित एक परमानू उर्जा उत्पादन station है ठीक है तो यह आपके दखना है अगला question आता है कि खालिस्तान के दोरान एक अर्थ विवस्था में चैनित वस्तूओं और सेवाओं की बास्किट का ओस्थित मुल्य इस्थर समय के साथ बढ़ता है तो यह बढ़ता है दोस्तों inflation में मुद्रयस्वती में यानि की right answer is option B दोस्तों NASA का मुख्याल्य कहाँ पर है तो NASA का जो मुख्याल्य है बिल्कुल NASA का मुख्याल्य दोस्तों Washington DC में है यानि की right answer is option A ठीक है Washington DC दोस्तों headquarter है और Washington DC जो है वो USA की capital भी है अगर मैं NASA की बात करूँ इस्थापना कब हुई थी दोस्तों ये भी एक important question बन सकता है 1958 में नासा की इस्थापना हुई थी ठीक है 29 जुलाई को 29 जुलाई 1958 में याद रखेगा दोस्तों राज्य की राज्यपाल की सपत या पर्तिग्या किस अनुच्छेद में दी गई है तो राज्यपाल की सपत या पर्तिग्या किस अनुच्छेद में दी गई है तो राइट आंसर 159 हो जाएगा आर्टिकल 159 किस देश ने COVID-19 की इलाज के रूप में बेर जूस की उप्योग की सिपारिज दी या की है तो ये दी है दोस्तों चाइना ने यानि कि राइट आंसर इस डी नेक्स है लोकसबा अध्यक्स को उसके पद से खालिस्थान दुआरा निस्कासित किया जा सकता है आंसर बताईए तो गैस ये एक अच्छा कोशन है और जादतार इस्टूडेंट यहां पर रास्पती आंसर लगा देते हैं जैसे कि मेरे को भी लग रहा है अभी भी आप ऐसा ही कर रहे हों तो रास्पती राइट आंसर नहीं होगा प्रदार मंत्री भी दोस्तों नहीं होता है और देखे अर रिजोलुशन पास्ड बाई बोथ हाउस और पार्लेमेंट यह भी 2 3rd of the votes यानि कि एक special majority के साथ में टू-3rd से एक वोट के साथ में एक रिजोलुशन पास्ड करके दोस्तों लोकसभा के speaker को हटाया जा सकता है एक केस हो गया यह जो कि आर्टिकल 94 और 96 यह राइट देता है एक और तरीक से दोस्तों हटाया जा सकता है speaker is also removing disqualification for being लोकसभा member यानि कि अगर लोकसभा speaker को disqualify कर दे जाता है लोकसभा member बनने से जो की section 7 और 8 में आता है act 1951 में ठीक है act 1951 में तो इसके द्वारा भी दोस्तों लोकसभा speaker को हटाया जा सकता है तो इन तीनों में से तो कोई राइट आंसर नहीं होगा यह आपके दखने है कोईशन आता है NGT का अर्थ क्या है दोस्तों तो NGT का अर्थ है National Green Tribunal यानि की option हो जाएगा आपका C rate आंसर और देखिए National Green Tribunal जो है यह एक बोड़ी है दोस्तों जिसकी स्थापना हुई थी 2010 में कब हुई थी 2010 में National Green Tribunal Act के तहद है न यह आपके दखना है बिलकुर देखिए इसका जो वह है ना उदेश्य दोस्तों प्रियावरणिय मामलों से निपटने हे तु एक निकाय की स्थापना करने वाला भारत ऑस्ट्रेलिया न्यूजिलेंड के बाद दुनिया का तीसरा दे इस इस चीज की स्थापना करने वाला पहला ऑस्ट्रेलिया दूसरा न्यूजिलेंड और अब भारत तीसरा चले दख्षिन अफ्रीका में गान्धी जी ने नेमिलिकित में से किस पत्र को संपादित किया था तो गांधी जी ने संपादित किया था इंडिया इंडियन ओपिनियन यानि की ए रेट आंसर हो जाएगा ओलाइट चले अगले कोशन की और बढ़ते हैं दोस्तो नेक्स्ट कोशन है 2011 की जनगर्ना की अनुसार निमलिकित में से किस राज्य में साक्षार्त दर सबसे कम है तो जरा बताईएगा इसका राइट आंसर वही साक्षार्त दर सबसे कम है दोस्तो बिहार में ठीक है यह 2011 सेंसर के कोडिंग में बता रहा हूं और इन चारो के हिसाब से बता रहा हूँ, तो 2011 की जन्रन्य की अनुसार, बिहार राज्य में भारत में सबसे कम साक्षार्थ दर है, कितनी है, ये भी याद रखेगा 63.82% और भारत का साक्षार्थ दर जो दोस्तों वैसे पूरे भारत का बात की जए, तो वो 74.04% है, ठीक है, और सबसे अधिक किस राज्य का है दोस्तों, तो सबसे अधिक है केरल का, केरल का कितना है, 93.91% है, 2011 सेंस के अकोर्डिंग, तो बिहार सबसे कम साक्षार्थ दर वाला राज्य है, और केरल सबसे अधिक वाला, दोनों ही क के मार्क्स मिल दाएंगे भारत में किस तारीक को सबसे छोटा दिन रहने की संभावना है तो देखे 21 दिसंबर को जो है वो सबसे छोटा दिन माना जाता है तो यही आपको याद रखना है दोस्तों next question है वर्स और हिम में मिश्रन के रूप में होने वाली वर्सा कहलाती है जब हम बोलते है ओले पढ़ गए ठीक है ना तो सीधी सी बात है जब ओले भी पढ़ते हैं और वर्सा भी होते हैं उसे ओले के साथ वर्सा बोल देते हैं तो यह आपको यादब इस नो नहीं खालिस्थान के मिस्र धातू से बना होता है फ्यूज तार दोस्तो एक ऐसा तार होता है जब हम पूरे घर की लाइट की जो ग्रेक्टिविटी है वो हम एक जंगे पर ऐसी जंगे पर मतलब फ्यूज तार लगा के छोड़ देते है जब कभी घर पे कोई भी ऐसी चीज का प्रेशर पड़ता है या लोड पड़ता है तो हमारा सबसे पहले फ्यूज फट जाता है मतलब वो क्नेक्टिविटी वहां से लाइट की तूट जाती है तो जो फ्यूज तार होता है वो किसका बना होता है वो टीन और लेड का बना होता है यानि कि C रैट आंसर हो जाएगा ठीक है? चलिए कोश्चन आता है अवियाविये इस्थिती के तहत जेविक सामगरी का जिवानू अब घटन है तो दोस्तों इसका हो जाएगा फर्मिनेशन यानि कि रैट आंसर ही जो अप्षन है किस देश ने नीजी स्कूलों में विदेशी पाठे करम और विदेशी सवामित्व पर रोक लगा दी है तो रैट आंसर दोस्तों C हो जाएगा चाइना ठीक है? चाइना इस दा रैट आंसर UDP इस आ तो दोस्तों UDP क्या है? Connectionless Protocol है क्या है दोस्तों? Connectionless Protocol यानि कि B रैट आंसर हो जाएगा कोशन आता है किस राज्य किनसासित पर देश ने 48 ओक्सिजन उत्पादन सहींत्र इस्थापित करने का निर्ने लिया है तो ये दोस्तों निर्ने लिया गया है तिलंगना दोरा यानि कि D रैट आंस हो जाएगा तिलंगना के मुख्य मंत्री चंद सेखर राव ने दोस्तों 17 मई 2021 को चकित्सा और सवास्त विबाग के अधिकारियों के को राज्य भर में सरकारी एस्पतालों में 48 ओक्सिजन उत्पादन सहियंत्र इस्थापित करने का निर्देश दिया और उनसे दोस्तों कोविड रोग्यों के लिए काफी मतलब इससे फायदा भी हुआ ठीक है न? चले नेक्स कोश्चन है भारत में पस्चिमी तट के उत्री भाग को के रूप में जाना जाता है तो इसे जाना जाता है दोस्तों कौनकर्ण तट यानि की एरेट आंसर होगा ठीक है जी? चले कोश्चन आता है आपका पोदो की वरदी के लिए आवश्यक तीन प्रात्मिक पोशक तत्व कौन से है? तो ये तीन पोशक तत्व है दोस्तों पोदो की वरदी के लिए आवश्यक तीन प्रात्मिक पोशक तत्व है नाइट्रोजन, फास्पोरेस और पोटेशियम यानि कि ये रैट आंसर होगा कोशन है भारत में कौन सा अभ्यारण गेंडे के लिए परसीद है और ये है किस राज्या में इस्थित है दोस्तो रैट आंसर होजेगा काजी रंगा असाम यानि कि आपका बी रैट आंसर होगा भारत में काजी रंगा रास्टे उदान अपने गेंडे के लिए परसीद है और ये असम की गोलका घाट और नावगाव जिले में इस्थित है इस अभ्यारण में दोस्तो दुनिया के गेंडे का आबादी टू थर्ड हिस्सा है और ये है युनेस्को की विश्व धरोधर इस्थल में है ठीक है टू थर्ड आबादी है इसमें गेंडो की ये भी आपको याद रखना है दोस्तो डेविस कप खालिस्थान केल से संबंदित है तो देखिए डेविस कप जो है बिल्कुल सही लॉन टैनिस से संबंदित है यानि की राइट आंसर भी हो जाएगा ठीक है चल लेजे अगला कोशन आता है वर्ष 2020 के लिए मिस युनिवर्स का ताज किसे चुना गया है तो एड्रिया मेजा इस कोशन का दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा मेक्सिको की है ये एड्रिया मेजा जिनको 16 माई 2021 को 69 वे संस्करण में मिस युनिवर्स 2020 का ताज पहनाया गया और इनकी जो उम्र है दोस्तो 26 साल की है ये और ये इतना ही आपको याद रखना है ठीक है न चले ग्रीन बेंकिंग का अर्थ क्या है ग्रीन बेंकिंग मिस तो इसका मतलब है बेंक्स फाइनेंसिंग एग्रीकल्चर ग्रीन बेंकिंग का ये मतलब है नेक्स है सवतंतर भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे तो सवतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल दोस्तों C. राजबोपालाचारी थे यहनिकी B. रेट आंसर हो जाएगा Next question है एक ताजा अंडा जब खारे पानी में रखा जाता है तो दोस्तों क्या होता है तो देखे एक ताजा अंडा जब खारे पानी में हम रखेंगे तो फ्लोट होने लग जाएगा यहनिकी उसमें तैरने लग जाएगा ठीके देखे ताजा अंडा जो होता हो खारे पानी में क्यों तैरता है क्योंकि खारे पानी का जो गनत होता है वो अंडे के गरत से अधिक होता है यह इतना तो आप समझते ही होंगे नेक्स कोशन है बेटी बेंगन के रूप में जाना जाने वाला बेंगन का अनुमानसिक रूप से इंजीनियर रूप विक्सित किया गया है इसका उदेश्य क्या है दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसे कीट परतिरोधी बनाने के लिए इसकोशन का राइट आंसर हो जाएगा कोशन आता है दोस्तों वेस्विक खाद्यान उत्पादन में अधिक्तम योगदान देने वाली तीन फसले हैं वेस्विक खाद्यान उत्पादन में ठीक है न मैक्सिमम ग्लोबल फूड ग्रीन प्रोड़क्शन आर तो इसमें दोस्तों वीट आ जाएगा राइज और मेज यानि की राइट आंसर इस ग्यहूं ठीक है ग्यहूं चावल और मक्का ओप्शन डी हुजाएगा दोस्तों नेक्स है निमलेखित में से कौन एक तिरित्ते गतिविदी है तो तिरित्ते गतिविदी इन में से देखिए ट्रेडिंग व्यापार ये तिरित्ते गतिविदी है नेक्स है 1866 में दादा भाई नहरोजी दुवारा इस्थाफित किया गया East India Association निमन में से कौन सा सहर है दोस्तों लंदन हो जाएगा रैट आंसर याद रखेगा लंदन इस दा रैट आंसर East India Association की स्थाफिना दादा भाई नहरोजी ने 1866 में लंदन में भारतिय और सेवा निवर्ति बिर्टिस अधिकारियों के सहयोग से की थी दोस्तों कोश्चन आता है निमनिकित में से कौन सा ग्लोबल वार्मिंग का परभाव होने की सबसे कम संभावना है तो रैट आंसर दोस्तों क्या होगा Decrease Rate of Photosynthesis in Vegetation यानि की रैट आंसर हो जाएगा Option C वनस्पती में परकास सं की गठती हुई दर भारत के किस राज्या में जंक फूड फेट टेक्स लागू किया गया है जंक फूड पर फेट टेक्स लागू किया गया है तो देखे जंक फूड पर फेट टेक्स लगाने वाला राज्या आपका कौन सा है ये A है केरल यानि की रैट आंसर इस B Question है भारत में गांदी जी का पहला सत्तेगरे किस स्थान पर हुआ था तो भारत में गांदी जी का पहला सत्तेगरे दोस्तो चमपारन में हुआ था यानि की रैट आंसर ओप्षन A हो जाएगा ठीक है Next है रास्टी राजमार्क के विकास के लिए सरोट में चतुरबुज परियोजना किसके द्वारा सुरू की गई थी तो ये की गई थी अटल ब्यारी वाजबाई जी द्वारा यानि की डी रैट आंसर हो जाएगा कोश्चन है निमलकित में से किस सरोट का भारत में बिजली उत्पादन में सबसे बड़ा हिस्सा है तो दोस्तों ये है थर्मल पावर ताप ये उर्जा यानि की रैट आंसर इस भी ठीक है बई तो देखे आर आप लोग ना सेशन को लाइक जरू कर जिया करें जो स्टुडेंट लाइक नहीं करते है प्लीज काफी मेनत लगती है तो आप सपोर्ट किया करें ठीक है चले और देखे गाईज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो की अनेकेडमी पर आपको मिल जाता है जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी इनेप्रोपियेट कंटेंट इन दे वीडियो मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो की स्टडी से लेटेड नहीं था तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज विन कर सकते हैं ठीक है नीचे ही डिस्क्रिप्शन बोक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीजे बेज़के और जो सबसे पहले बेज़ेगा उसको प्राइज मिलेगा ठीक है वाकी तेंक्यू सो मच चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा पीडिया भी आप डाउनलोड कर सकते हैं बेल आइकन को ओन रखिए और वीडियो को लाइक और सेयर करना भूलिएगा मत ठीक है और देखिए अनकेडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासिज हो रही है इसके बारे मैं बता देता हूँ एक दिन में होती है दोस्तों धाई बजे ठीक है और एक होती है रात को ग्यारा बजे दोनों ही इंपोर्टेंट है और दोनों क्लासिज को आप कैसे देख पाओगे नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा अनकेडमी प्रोफाइल क लिंग उस पे क्लिक करना है फोलो कर लेना है और फोलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशन साने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे ठीक है तो चलिए मिलते है नेक्स क्लास में थैंक्यू सो मच